प्रिय विद्यार्थियों, Durkhiem एक सामाजिक विचारक के रूप में समाजशास्त्र में एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं और Durkhiem के बारे में इससे पहले वाले वीडियोस में आप उनका सामाजिक श्रम विभाजन का सिद्धांत विस्तार से समझ चुके हैं। आज Durkhiem का एक नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं। उनका दूसरा जो सिद्धांत है अपने B.A Part III के सिलेबस में, वो है Social Fact, सामाजिक तथ्य का सिद्धांत। इसको भी हम दो तीन वीडियोस में पूरा करेंगे। शुरुआत करते हैं सामाजिक तथ्य। इमाइल Durkhiem ने समाजशास्त्र को प्राकृतिक विज्ञानों के समान स्तर प्रदान करने के लिए अनेक अवधारणाओं और सिद्धांतों तथा प्रारूप का निर्माण किया, या अनेक, यूँ कह सकते हैं कि अनेक सिद्धांत और प्रारूप मॉडल जो है वो प्रतिपादित किए। उनमें सबसे महत्वपूर्ण जो एक अवधारणा या मॉडल कह लीजिए वो है सामाजिक तथ्य, Social Fact. उन्होंने सामाजिक तथ्य के विभिन्न पक्षों पर विस्तार से चर्चा की है और सामाजिक तथ्य के ऊपर उनकी जो एक बड़ी पुस्तक मानी जाती है वो है the rules of sociological method, यानी समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम, जो Durkhiem ने अठारह सौ पचानवे ईस्वी में लिखी थी। ये एक पद्धति शास्त्र के ऊपर बहुत बड़ा प्रामाणिक ग्रंथ है, ऑथेंटिक पुस्तक है और इस प्रामाणिक ग्रंथ से Durkhiem की पहचान है एक प्रत्यक्षवादी और एक उच्च कोटि के समाज वैज्ञानिक की छवि इस पुस्तक से मानी जाती है। The rules of sociological method जो पुस्तक है उसमें छह अध्याय हैं और सभी अध्यायों का सिलसिलेवार वर्णन इसमें संक्षिप्त रूप में हम करेंगे इन वीडियोस में। ये जो सामाजिक तथ्य की जो अवधारणा Durkhiem ने दी है वो इसी पुस्तक से ली गई है और उसमें उन्होंने सामाजिक तथ्य के विभिन्न पक्षों को विभिन्न चैप्टर्स में समझाया है।
उन्होंने इस अवधारणा के द्वारा सोशोलॉजी को एक विशिष्ट, स्वतंत्र और सुनिश्चित विज्ञान के रूप में प्रतिष्ठित करने का प्रयास किया है। वैसे Durkhiem समाजशास्त्र को विज्ञान के रूप में प्रतिष्ठा दिलाने में जीवन पर्यंत प्रयत्न करते रहे। सर्वप्रथम देखते हैं what is Social Fact, सामाजिक तथ्य क्या है। तथ्य शब्द हम दैनिक जीवन में बहुत बार सुना होगा आपने, बहुत सुनते हैं, प्रयोग करते हैं बोलचाल में। सामाजिक तथ्य कार्य करने, सोचने एवं अनुभव करने के वो तरीके हैं जिनमें व्यक्तिगत चेतना से बाहर भी अस्तित्व बनाए रखने की एक उल्लेखनीय विशेषता होती है या एक उल्लेखनीय गुण कह लीजिए, गुण होता है। क्या समझे तथ्य के बारे में कि तथ्य क्या है? कार्य करने, सोचने और अनुभव करने के तरीकों को तथ्य कहते हैं। अर्थात सामाजिक तथ्य व्यवहार का वह पक्ष है, और व्यवहार में तीन चीज कौन-कौन सी सम्मिलित हैं? विचार, अनुभव और क्रिया। तो सामाजिक तथ्य जो है वो हमारे विचार भी हैं, हमारे अनुभव भी हैं और हमारे क्रिया भी, एक्शन, जो हम सोचते हैं, जो हम महसूस करते हैं और जो हम क्रिया करते हैं, उन सब का वह पक्ष सामाजिक तथ्य कहलाता है जिसका वस्तुपरक अवलोकन संभव है, ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन, और एक विशेष तरीके से व्यवहार करने को हमें बाध्य करते हैं। जनरीतियां, रूढ़ियां, प्रथाएं, संस्थाएं, धर्म, नैतिकता, जनमत आदि सभी सामाजिक तथ्य के उदाहरण हैं। जो आपने सुना, जनरीतियां, रूढ़ियां, लोकाचार, प्रथा, परंपरा, संस्कृति, संस्था, धर्म, नैतिकता, ये सब चीज हम सुनते हैं समाज में। सामाजिक प्राणी के रूप में हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं, इनको सुनते हैं दैनिक जीवन में। ये सब क्या है? ये Durkhiem के अनुसार सब सामाजिक तथ्य के उदाहरण हैं। Durkhiem का यह कहना है कि समाज में अनेक प्रकार के तथ्य होते हैं, जैसे प्राणीशास्त्रीय तथ्य, मनोवैज्ञानिक तथ्य, भौतिक तथ्य। परंतु कुछ तथ्य ऐसे होते हैं जिनकी व्याख्या केवल समाज के ही संदर्भ में की जा सकती है, और ऐसे तथ्यों को ही सामाजिक तथ्य कहा जाता है। अर्थात जो तथ्य समाज के संदर्भ में समझे जाते हैं। जिन तथ्यों को समाजशास्त्रीय संदर्भ में हम देखते हैं, वही तथ्य सामाजिक तथ्य मानते हैं। इसके बाद देखते हैं main characteristics of social fact, सामाजिक तथ्य की प्रमुख विशेषताएं। इमाइल Durkhiem ने मुख्य रूप से दो ही विशेषताओं का उल्लेख किया है सामाजिक तथ्य, बाह्यता और बाध्यता। लेकिन कुछ और विशेषताएं भी हैं जो हम सामाजिक तथ्य के रूप में जानना जरूरी समझते हैं। तो कुछ प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार से हैं। पहली है बाह्यता, एक्सटोरियलिटी। सामाजिक तथ्य व्यक्ति से बाहर, व्यक्ति के नियंत्रण से स्वतंत्र होते हैं, यानी हमारे उसमें हम व्यक्तियों का या मनुष्यों का उसके ऊपर वश नहीं होता। Durkhiem का यह कहना है कि सामाजिक तथ्य व्यक्तिगत चेतना, शक्ति, अधिकार से परे कोई सामूहिक चेतना है। जनरीतियां, प्रथाएं, संस्थाएं, धर्म, कानून, नैतिकता, ये सब सामाजिक तथ्य के उदाहरण हैं। और ये आप जान लीजिए कि कोई भी जनरीति या प्रथा जो है वो व्यक्ति के नियंत्रण में नहीं होती है। ये चीरकाल से, प्राचीन काल से, अनंत काल से समाज में चलती आई हुई चीज़ें हैं जिसको समाज अंगीकार करता है, और जब हम इनका उल्लंघन करते हैं तो उचित नहीं होता, उचित नहीं माना जाता। इसलिए ये बाह्य, व्यक्ति से बाहर, व्यक्ति के नियंत्रण से बाहर, अर्थात स्वतंत्र। तो इसके लिए Durkhiem ने शब्द इस्तेमाल किया है। जो पहली और सबसे प्रमुख विशेषता है तथ्य की, वो है बाह्यता, व्यक्ति के नियंत्रण से बाहर। दूसरी विशेषता है बाध्यता। सामाजिक तथ्य व्यक्ति पर बाध्यतामूलक प्रभाव डालते हैं, जिसमें व्यक्ति और समूह के व्यवहार समाज सम्मत बने रहते हैं। Durkhiem के अनुसार एक सामाजिक तथ्य बाह्य दबाव की शक्ति से पहचाना जाता है। व्यक्ति सामाजिक तथ्यों का पालन करने के लिए बाध्य होता है, अर्थात मजबूर होता है। जैसे कानून एक सामाजिक तथ्य है और जिसका पालन करने के लिए हम सभी बाध्य हैं, मजबूर हैं। क्या हम में से कोई कह सकता है कि हम कानून का पालन नहीं करेंगे? तो Durkhiem एक ऐसे विद्वान रहे हैं जो सामूहिक प्रतिनिधान को मानते हैं। Durkhiem समाज को ही वास्तविक देवता मानने वाले विद्वान हैं। Durkhiem जो है एक समूहवादी व्यक्ति है, समूहवादी विद्वान है, विचारक हैं, जो ये मानते हैं कि हम इनका उल्लंघन कर नहीं सकते और ये जो तथ्य होते हैं इनका हम पालन करते ही हैं, हम करने के लिए मजबूर हैं। इसलिए इस विशेषता का नाम है बाध्यता, कि हम सामाजिक तथ्यों की पालन करने के लिए, उनकी अनुपालना करने के लिए बाध्य हैं। तीसरी विशेषता है अधिव्यक्तिक, सुपर इंडिविजुअल। Durkhiem ने सामाजिक तथ्य को व्यक्तिक चेतना से ऊंचा और बाहर माना है। दो प्रकार की चेतनाएं बताते हैं वो, वैयक्तिक चेतना, सामूहिक चेतना। और व्यक्ति चेतना से कोई सामाजिक तथ्यों का संदर्भ नहीं मानते वो, सामूहिक चेतना की उपज होते हैं सामाजिक तथ्य। तथ्य जो होते हैं वो सामूहिक चेतना की उपज होते हैं, क्योंकि व्यक्ति के जीवन को नियंत्रित और निर्देशित करते हैं। तो सामाजिक तथ्यों के अनुसार ही व्यक्ति को समाज में अपना जीवन यापन करना पड़ता है। किसी एक व्यक्ति के नहीं, अपितु ये पूरे समाज के होते हैं। बताया ना आपको कि वे सामूहिक चेतना की उपज है। सामाजिक तथ्यों का निर्माण, विकास, संशोधन, परिमार्जन होना एक स्वाभाविक प्रक्रिया होती है, क्योंकि तथ्यों के अंदर बदलाव भी होते हैं, संशोधन भी होता है, परिमार्जन भी होता है। ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। कौन सी प्रक्रिया है? सामाजिक प्रक्रिया है, चलता है समाज में, जिसको नियंत्रित करने की क्षमता किसी एक व्यक्ति में नहीं होती। तो ये एक विशेषता बताई अतिव्यक्तिक। सामाजिकता, जाहिर सी बात है, स्वाभाविक बात है कि सामाजिकता का गुण, सामाजिकता की विशेषता सामाजिक तथ्यों में मिलेगी। क्योंकि सामाजिक तथ्य का हम चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उनमें सामाजिकता होगी, क्योंकि ये मानव की आवश्यकताओं के अनुरूप होते हैं और साथ ही समाज के उपज हैं, समाज में पैदा होते हैं धीरे धीरे विभिन्न समय में। तो ये सामाजिकता। सार्वभौमिकता एवं विशिष्टता अगली विशेषता है, यूनिवर्सिटी एंड यूनिकनेस। समाज में जहां जहां मानवीय समाज है वहां वहां सामाजिक तथ्य भी विद्यमान होते हैं। शिक्षा और समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा ये समाज के प्रत्येक व्यक्ति को सिखाए भी जाते हैं।
व्यक्ति कोई सामाजिक तथ्य को ऐसा नहीं है कि व्यक्ति के अंदर स्वाभाविक रूप से एक वैसे ही जब व्यक्ति एक जैविक प्राणी के रूप में पैदा होता है तो उसके अंदर डाल दिए जाते हैं, नहीं। व्यक्ति अपने उम्र में, अपने पूरी जीवन में इन तथ्यों को सीखता है। भी बचपन में अलग चीज़ें सीखता है, जवानी में अलग चीज़ें सीखता है, वृद्धा प्रौढ़ावस्था में अलग चीज़ें सीखता है, वृद्धावस्था में अलग चीज़ें सीखता है, या यूँ कह लीजिए सरल शब्दों में मनुष्य सारी जीवन सीखता है। तो सीखने की प्रक्रिया का नाम क्या है? समाजीकरण, सोशलाइजेशन। तो शिक्षा और समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा समाज के प्रत्येक व्यक्ति को सामाजिक तथ्यों के बारे में बताया जाता है या व्यक्ति सीखता है, और ये इनकी विशेष विशेषता है। नेक्स्ट विशेषता है ways of acting, thinking and feeling, अर्थात कार्य करना, सोचना और अनुभव करने का तरीका, जो परिभाषा में बताया गया कि सामाजिक तथ्य जो है समाज में क्या उचित है, क्या अनुचित है, क्या पाप है, क्या पुण्य है, क्या करने योग्य है, क्या करने योग्य नहीं है, और क्या समाज सम्मत है और क्या समाज विसम्मत है, है ना, क्या बुरा है और क्या अच्छा है। आप आसान भाषा में कह सकते हैं कि समाज के अंदर क्या बुरा है, क्या अच्छा है, क्या उचित है, क्या अनुचित है, इसका निश्चय कौन करेगा? इस, इसको निश्चित करते हैं सामाजिक तथ्य, अनुभव से, सोचने से, तौर तरीकों से। तो ये व्यक्तियों की आवश्यकताओं और उद्देश्य और उनका पूरा करने के संस्थागत साधनों की को निश्चित करते हैं। तो सामाजिक तथ्य जो है वो way of acting, thinking and feeling. अगली विशेषता है सामाजिक तथ्य सीखे जाते हैं, Social Facts are learned. ये शारीरिक विशेषताओं की तरह वंशानुक्रमण द्वारा प्राप्त नहीं होते, जो हमें फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं, जो हमें भाई ठीक है वंशानुक्रमण के द्वारा हमें शरीर मिल गया, हमारा शरीर के विभिन्न अंग मिल गए, लेकिन जन्म के समय किसी भी तथ्य को व्यक्ति जानता नहीं है। Durkhiem ने ये बताया कि व्यक्ति का धीरे-धीरे सोशलाइजेशन होता है और अपने समाज के विभिन्न प्रकार के व्यवहार प्रतिमानों को, व्यवहार के ढंगों को व्यक्ति सीखता है, बिहेवियर पैटर्न्स को। और इसे ही Durkhiem ने एक नाम दिया है, क्या? सामूहिक प्रतिनिधान। और सामूहिक प्रतिनिधान, सामूहिक प्रतिनिधानों का ही आंतरिकरण करना समाजीकरण कहलाता है।
Internalization of collective representations social facts के रूप में। Social Facts को आप इंटरलाइज करेंगे अपने लाइफ में, अपने जीवन में आंतरिकृत करेंगे और इन सामूहिक प्रतिनिधानों का आंतरिकरण करना ही, Social Facts का आंतरिकरण करना ही समाजीकरण कहलाता है। तो ये एक जो है सामाजिक तथ्य की बड़ी विशेषता है। Durkhiem ने मूल रूप से दो विशेषताएं बताई थी, बाह्यता बाध्यता, लेकिन Social Facts के अंदर कुछ अन्य विशेषताएं भी होती हैं जिनकी हमने चर्चा की। नेक्स्ट वीडियो में इसका अगला पार्ट। Thank you.